दोस्तों, एक फेमस कहावत है कि books are most loyal friends you have. मैं यहाँ पे एक चीज़ और ऐड करना चाहूँगा कि books and money you have you save are most loyal friends you have. तो यहाँ पे इसका मतलब ये है कि जो किताबें हैं या जो पैसा आप कमाते हैं, जो पैसा आप सेव कर पाते हैं, वो आपकी मोस्ट लॉयल, सबसे वफादार दोस्त हैं। और ये जो दोस्त है आपके, ये हर एक कदम पे आपकी सहायता करते हैं, आपकी हेल्प करते हैं। बुक्स आपकी हर एक प्रॉब्लम की समस्या का जो भी समाधान है, जो सोल्यूशन है, वो देता है। और जो पैसे आप सेव करते हैं वो आपको हर एक तरह की जो प्रॉब्लम्स है उससे निकालता है। और इवन आपके जो भी दूसरे गोल्स है, जो भी फाइनेंशियल गोल्स है, जो ड्रीम्स है, उसे पूरा करने में हेल्प करता है, आपको एक वेल्थ क्रिएट करने में हेल्प करता है। जैसा कि आपने सुना होगा कि पैसे से पैसे बनता है, तो जो भी आप पैसे सेव करते हैं वो पैसा अगर आप ठीक ढंग से इन्वेस्ट करते हैं तो वो ग्रो होते होते वेल्थ क्रिएट होता है और वो वेल्थ से आप अपने सभी ड्रीम्स एंड जो भी आपके फाइनेंशियल गोल्स है उसे पूरा कर सकते हैं। और किताबों के बारे में तो क्या ही कहना, किताबें आपको जिस भी सब्जेक्ट पे चाहिए वो सब्जेक्ट पे आपको मिल जाती हैं। और वहाँ पे आप देखेंगे तो हर एक प्रॉब्लम का डीप डाउन जो सॉल्यूशन है वो भी आपको किताब देती है। बस ज़रूरत ये है कि आप इन दोस्तों को अपना बना कर रखें, आप बुक्स को अपनाएं। आपको बस इतना ही करना है कि बुक्स के ऊपर आपको थोड़ा ध्यान देना है, थोड़ा बुक्स के ऊपर समय देना है। और अगर आप बुक्स के ऊपर अपना समय देते हैं, अपना समय इन्वेस्ट करते हैं, तो यहाँ पे इसके बदले बुक्स जो आपका फ्रेंड है, जो सबसे लॉयल फ्रेंड है, वो आपको आपके ज्ञान में इतनी बढ़ोतरी करेगा, आपको हर एक प्रॉब्लम से बाहर निकलने को सिखाएगा। और जो कुछ भी आप सीखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, जो भी आपके मन में मन में कॉन्फ्लिक्ट है किसी चीज़ को लेकर, उसके बारे में आपको सही तरह से गाइड करने की कोशिश करता है। तो यहाँ पे ये दो चीज़ें आपको याद रखनी होगी कि books and money you have are your most loyal friends, और इनके साथ आपको हमेशा खुद भी वफादार रहना है। मतलब कि आप जो पैसे कमाते हैं उस पैसे के साथ भी, भी आपको उसी तरह से व्यवहार करना है कि अगर आप अपने पैसे के साथ गलत रॉन्ग बिहेवियर करते हैं, आप यूं ही फिजूल खर्ची करते हैं, आप अपने पैसे की परवाह नहीं करते हैं, जो भी कमाते हैं आप खर्च कर देते हैं, तो बाद में वो दोस्त आपके काम में बिल्कुल नहीं आएगा। और वहीं पे अगर आप इस फ्रेंड को, यानी जो आपके पास पैसा है, उसे आप अपना एक लॉयल दोस्त समझते हैं, उसकी कदर करते हैं और ठीक ढंग से समझदारी से उसे खर्च करते हैं, खर्च करने के बजाय आप उसे इन्वेस्ट करते हैं, तो वो दोस्त आपके बहुत काम में आएगा और आपको फ्यूचर में आपके जो इमरजेंसीज के समय या फिर किसी भी टाइप के सिचुएशन के समय वही पैसा आपके काम में आएगा और आपके जो भी प्रॉब्लम्स हैं उससे आपको निपटने में आपकी हेल्प करेगा। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपसे बात की कि books and money are most loyal friends you may have. तो यहाँ पे इस वीडियो का लेसन यही है कि आप इस लेसन को याद रखें और Books से दोस्ती करें, किताबों से दोस्ती करें और किताबों से वो सारी चीज़ें सीखें, क्योंकि किताबें वो सारी चीज़ें सिखा सकती हैं जो कुछ भी आप सीखना चाहते हैं, जो कुछ भी आपको आगे बढ़ने के लिए, फ्यूचर में ग्रोथ करने के लिए, अपने आर्थिक लाइफ में, आपके बिजनेस लाइफ में, आपके जॉब के अंतर्गत जो भी आपको चाहिए वो आपको दिला सकती हैं। और ये सब कुछ हो सकता है सिर्फ और सिर्फ तब जब अपने Books से आप दोस्ती करते हैं, Books को आप Loyal Friends बनाते हैं। तो आई होप कि आप इस वीडियो के लेसन को जरूर समझ पा रहे होंगे कि books and money most loyal friends क्यों है और क्यों आपको इनसे दोस्ती रखनी चाहिए और क्यों इनकी कदर करनी चाहिए, क्यों इन पे आपको समय अपना इन्वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि बदले में ये आपको वो सब कुछ दे सकती हैं जो आप चाहते हैं। तो इससे बड़ी बात क्या हो सकती है कि ये दो दोस्त आपको वो सब कुछ दिला सकते हैं जो आप चाहते हैं। तो इन दोस्तों के साथ आपको वफादार ज़रूर रहने चाहिए और आपको इन पे समय ज़रूर अपना लगाना चाहिए। तो आई होप कि आप इस वीडियो के लेसन को जरूर समझ पा रहे होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। अंत में इस वीडियो को पूरा देखने के लिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।